हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? जैसे कि फ्रेंड्स आप लोग को पता ही है कि विंटर सीज़न आ गया है और उस विंटर सीज़न में जितने भी हमारे फ्लावर प्लांट है बहुत अच्छे से ब्लूम करते हैं, चाहे वो परमानेंट हो, सीजनल प्लांट हो, कोई भी प्लांट हो, बहुत अच्छे से ब्लूम करते हैं। उसी में से हमारा एक अपराजिता है जो कि बहुत अच्छे से फ्लावरिंग अभी कर रहा है। और कुछ हमारे ऐसे फ्रेंड हैं जिनके यहाँ पे फ्लावरिंग बिल्कुल भी नहीं हो रही है अपराजिता पे, बहुत ही वो टेंशन में रहते हैं कि हमारे अपराजिता में तो फूल आते नहीं, क्या करें। तो आज मैं इसी वीडियो आप लोग के साथ में लेकर आई हूँ जो कि आप अपने अपराजिता के प्लांट से अच्छे से फ्लावरिंग पा सकते हैं, हेल्दी और हरा घना घना बना सकते हैं। तो वीडियो में फ्रेंड्स लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड चैनल पर नहीं हुए तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि जब मैं ऐसी वीडियो आप लोग के साथ में शेयर करूँ तो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। जैसे कि फ्रेंड्स अगर फूल खिलने लगे या फिर सीड पॉट बनने लगे तो क्या होता है कि फूल स्प्रेड होने के बाद सीड तुरंत बनना शुरू हो जाते हैं, कोई भी टाइम नहीं लगता है, हफ्ते या पंद्रह दिन में इनमें सीड बन जाते हैं। तो जो सीड पॉट बनते हैं आप उनको ज़रूर हटा दें ताकि अच्छे से हम अपने आ, क्या कहते हैं अपराजिता से फ्लावरिंग ले सके। जब सीड बनने लगते हैं प्लांट जो हमारा थोड़ा सा वीक हो जाता है क्योंकि जितनी भी एनर्जी होती है वो सीड बनने में चली जाती है, तो जो बर्ड्स कलियाँ आती हैं वो नहीं आ पाती हैं। तो इस चीज़ को हमें ध्यान देना होता है। और फ्रेंड जैसे कि आपको मैं बता दूं कि जो हमारा अपराजिता है एक बेल होती है, तो इनको बिल्कुल अगर आप बेल का रूप देना चाहते हैं तो इनको बिल्कुल अच्छे से फैलने दीजिए। आप कोई रस्सी या दीवार का सपोर्ट दे दीजिए तो वो अच्छे से अपना विकास करेंगे। अगर नहीं बेल का रूप दे सकते हैं, जगह स्पेस नहीं है, तो आप इनको प्रून करते रहिए, कटिंग करते रहेंगे। जैसे कि नीट टिप आ रही है वहाँ से आप थोड़ा सा पिंच कर दोगे तो अपने आप जगह जगह से स्टेम्स निकाल लेंगे, यानी सॉरी स्टेम्स नहीं बोल सकेंगे, बेल है तो जगह जगह से लताएँ निकाल लेंगे और वो घना होता जाएगा। और जितना घना होगा फ्रेंड्स आपको पता ही है उतने ही अच्छे से इसमें फ्लावरिंग आएंगी, कलियाँ आएंगी, देखने में बहुत ही खूबसूरत लगेगा। मैं अपना बता दूं, मैं आ, मैं इसको छत के साइड पे लगाई हूँ और एक रेलिंग है उसी पे मैंने पाइप लगा के रस्सी का सपोर्ट दे के बेल को चढ़ा दिया है। आप देख सकते हो बहुत अच्छे से मतलब ब्लूमिंग हो रही है। बेल वाले जितने भी पौधे होते हैं जितने अच्छे से वो फैलेंगे फ्रेंड्स उतनी अच्छे से फ्लावरिंग भी करेंगे। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। पॉट अच्छा सा सिलेक्ट करिएगा क्योंकि इनकी जड़ें तो ज़्यादा फ़िलहाल फैलती नहीं है, लेकिन हाँ ना ही ज़्यादा छोटा लीजिएगा ना ही ज़्यादा बड़ा। बारह इंच का पॉट इनके लिए काफ़ी होता है या फिर दस इंच का पॉट, क्योंकि फ्रेंड्स जब ये अच्छे से इनको फर्टिलाइज़र और क्या कहते हैं जगह मिलेगी तभी अच्छे से ग्रोथ हो पाएगी। आती फर्टिलाइज़र की बात तो फ्रेंड्स फर्टिलाइज़र इनको हमें हर पंद्रह दिन के अंतराल में देना होता है, चाहे वो आप ऑर्गेनिक दो, घर का बना हुआ कोई भी चीज़ दे सकते हो। जैसे कि हमारे किचन वेस्ट निकलते रहते हैं ना, वो सबसे बेस्ट माना जाता है। जैसे कि सब्जियों का पानी हो गया, दाल का पानी हो गया, धुलते हम फेंक देते हैं तो फेंकने को जाएगा हम गमलों में डाल देते हैं ना, तो देखिएगा कोई भी चीज़ आपका फ्लावर हो या वेजिटेबल हो बहुत अच्छे से ग्रोथ करेगा। तो ये चीज़ ज़रूर करिएगा।
धूप मेन इंपॉर्टेंट है इनके लिए। धूप आपको, आप अगर गमले में लगा के रखे हैं तो इनको कम से कम सात आठ घंटे की धूप प्रॉपर चाहिए होती है। सर्दियों में धूप हल्की हो जाती है, सात आठ घंटे धूप रहती ही नहीं है। लेकिन हाँ इनको चार पाँच घंटे, दो तीन घंटे भी इनके लिए काफ़ी होते हैं। तो धूप मेन इंपॉर्टेंट है। छाँव में अगर आपके पौधे रहेंगे तो फ्लावरिंग बिल्कुल भी नहीं करेंगे, सिर्फ पत्तियाँ आती ही रहेंगी, घने होते रहेंगे बस, और फूल बिल्कुल नहीं आएंगे। तो इस चीज़ को ज़रूर ध्यान दीजिएगा, जब तक अच्छे से धूप नहीं दिखेगी इसे भी फ्लावरिंग नहीं होगी। फर्टिलाइज़र की बात करूँ फ्रेंड्स तो आप इनको किचन का जैसे बना सकते हो। तो मैंने एक ही ऐसा फर्टिलाइज़र तैयार किया है जो आप अपने अपराजिता के प्लांट को दे सकते हैं। और फ्रेंड्स बिल्कुल फ्री में रेडी किया गया है ये। फ्रेंड्स ज़्यादा कुछ नहीं है, जो हमारे घर में हम रात को सोख किए रहते हैं, राजमा हो गया, छोले वाले जो चने आते हैं ना, काबुली चने या जो देसी वाले चने आते हैं, उनके जो पानी वगैरह होते हैं ना, वो हम अगर फेंकने के बजाय गमले में देते हैं तो वो बहुत अच्छा असर करेगा, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया है। तो किस तरीके से देना है फ्रेंड्स, जिस पौधे, जिस पॉट में मैंने आ, क्या कहते हैं अपराजिता लगाया हुआ है, उसमें कोई भी वीड्स हो या घास वगैरह हो, उनको पहले हटा दें। अभी फ़िलहाल मैंने वाटरिंग करी थी, जिसकी वजह से इनकी मिट्टी थोड़ी सी गीली हो। जब भी आप फ्रेंड्स एक बात बता दूं, जब भी आप इनको फर्टिलाइज़र दे रहे हो इवनिंग के टाइम में दीजिए, वो अच्छे से गुड़ाई करके दीजिएगा। और इस तरीके से अगर मिट्टी गीली है तो फ्रेंड्स मिट्टी आपको थोड़ा सा सूखने दीजिएगा। फ़िलहाल मुझे आप लोगों को बताना था, इसकी वजह से मैं अभी फ़िलहाल मौसम जो है ना थोड़ा सा मतलब ना ही ज़्यादा ठंड है ना गर्म है, लेकिन शुष्कता है, जिसकी वजह से मिट्टी अच्छे से उसमें गीली ज़्यादा नहीं रहेगी, तो आप दे सकते हो किचन वेस्ट। तो हमें क्या करना है, गुड़ाई कर देना उसके पहले। आप दोपहर में गुड़ाई कर दीजिएगा, मिट्टी थोड़ी सी ड्राई हो जाएगी इस तरीके से, तब उसके बाद में फर्टिलाइज़र दीजिएगा। तो मैं यहाँ पे फर्टिलाइज़र दे रही हूँ, गुड़ाई अच्छे से करेंगे, कम से कम एक दो इंच की गुड़ाई ज़रूर करें और फर्टिलाइज़र को इस तरीके से दे दीजिएगा। जब भी फर्टिलाइज़र दे इस तरीके का एक दो दिन का कंपोस्ट ज़रूर कर लीजिएगा, यानी कि एक दो दिन ढक ढक के रख के तभी दीजिएगा, तब देखिएगा बहुत ही अच्छा सही असर दिखाएगा। अपराजिता के लिए बेस्ट फर्टिलाइज़र माना गया है ये। तो आप इनको गर्मी, बरसात और इन दिनों में भी दे सकते हैं। और फिर कुछ दिन बाद देखिएगा फ्लावरिंग बहुत अच्छे से होने लगेगी। हर पंद्रह दिन में इसे दे सकते हैं। किचन वेस्ट है तो आप रोज़ दे सकते हैं, कोई नुकसान नहीं करेगा। बस कोई सड़ा चीज़ें, जो सड़ी चीज़ें होती सब्ज़ी अक्सर सड़ी गली आ जाती हैं तो उनको मत डालिएगा, उसमें फंगस रहते हैं, छोटे छोटे से कीड़े होते हैं जो कि प्लांट को नुकसान करते हैं या मिट्टियों को भी नुकसान करते हैं। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो जब भी आप दें थोड़ा सा ध्यान रखें, हम किचन वेस्ट अगर दे रहे हैं तो उसमें फंगस लगा हुआ नहीं होना चाहिए।
और फ्रेंड्स धूप बराबर दिखाइएगा, पानी चेक करके दीजिएगा। ओवर वाटरिंग होगी तब भी आपका प्लांट मर जाएगा, तो पानी का भी ध्यान दीजिएगा। तो ये थी आज छोटी सी मेरी वीडियो फ्रेंड्स। अगर आप लोगों को अच्छी एंड हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नहीं हुए तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब मैं ऐसी वीडियो आप लोग के साथ में शेयर करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। मिलते friends new video, new plant, new information के साथ। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.